हेलो, नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, मैं आपको एक नई रिक्रूटमेंट के बारे में बता रहा हूँ और ये रिक्रूटमेंट आई है एम्स के अंदर, AIIMS rishikesh. तो दोस्तों, इसके अंदर कई पोस्टें हैं और मैं बताऊंगा कि एक जनरल जिसने सिर्फ ओनली ग्रेजुएशन कर रखा है उसके लिए कौन सी पोस्ट है और जो नर्सिंग ऑफिसर के लिए उसमें क्या अलग से मांगा गया है। तो हम पूरा इस पर डिस्कशन करने वाले हैं। और दोस्तों, अगर आप बहुत ही जल्द जॉब पाना चाहते हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कीजिए, क्योंकि AIIMS rishikesh का अभी अगर आप लास्ट परीक्षा देखेंगे तो बहुत ही जल्दी इसका रिजल्ट आया था और बहुत ही जल्दी ज्वाइनिंग हुई थी। आप देखिए 20 जुलाई को इसका रिजल्ट आया था, मतलब 20 जुलाई को इसका एग्जाम हुआ था, ठीक है, रिटन टेस्ट ऑनलाइन एग्जाम हुआ था इसका। और छब सत्ताईस तारीख को, सत्ताईस जुलाई को ही इसका रिजल्ट आ गया और अट्ठाईस और तीस तारीख से इन्होंने जो है ज्वाइनिंग स्टार्ट करा दी थी, ठीक है। तो ये जो जॉब है ये आपको बहुत ही जल्दी मिल सकती है, क्योंकि अभी जैसे कि आप भाग, बाकी भर्ती प्रक्रियाएं देखेंगे, चाहे वो एसएससी की हो या किसी बैंक, भले ही बैंक की हो, मतलब ये बैंक से भी तेज आपको जल्दी ही रिक्रूट करेगी, ठीक है। तो इसके बारे में मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। देखिए, एम्स जो है वो एक ऑटोनोमस बॉडी है जो कि काम करती है मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ और वेलफेयर के अंडर में, ठीक है। तो इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, इसमें निकली हुई है नर्सिंग ऑफिसर की। नर्सिंग ऑफिसर में आपको क्या होना चाहिए, बीएससी ऑनर्स होने चाहिए नर्सिंग में, या फिर BSc nursing from an Indian nursing counselling recognise institute of university, ठीक है। तो आप यहाँ पर ये देख सकते हैं। और इसके अलावा जो निकली है, देखिए ये जनरल की है, जनरल की 424 है। अब देखिए इसमें कैटेगरी वाइज अलग अलग दे रखी है, इसी में ही ओबीसी की 84 और एससी की 47, ठीक है, और एसटी की 56। इस तरीके से आप देखेंगे। और ये फिजिकली हैंडीकैप जो हमारे भाई हैं उनके लिए ये है। इसमें जो आप लोग जो डाल सकते हैं उसके लिए है आपके लिए ऑफिस असिस्टेंट एनएस। एनएस का मतलब होता है नॉन सेक्रेटेरिएट, ठीक है। तो इसके लिए आपकी जो एज होनी चाहिए वो होनी चाहिए 21 से लेकर 30 के बीच में। इसके पास इसमें आपको सिर्फ सिंपल ग्रेजुएशन चाहिए, कोई स्पेशलाइजेशन नहीं चाहिए ग्रेजुएशन की, साइंस होना चाहिए, कॉमर्स होना चाहिए, आपकी सिर्फ ग्रेजुएशन होनी चाहिए, ठीक है। और कंप्यूटर के अंदर आपका कंप्यूटर का ज्ञान होना चाहिए, ठीक है। तो ये इसकी इसेंशियल क्वालिफिकेशन है। कंप्यूटर के लिए कोई सर्टिफिकेट अलग से नहीं मांगा है, ना ही ओ लेवल ना ही ट्रिपल सी। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, कोई अलग से सर्टिफिकेट नहीं मांगा है। इसमें जो जनरल की जनरल की वैकेंसी है वो है छः। आपको देखने से लग रहा होगा बहुत कम है, मगर यकीन मानिए दोस्तों आपका छः में भी सिलेक्शन हो सकता है, ठीक है, क्योंकि इस फॉर्म को बहुत ही कम लोग भरते हैं। और मैं आपको इसका कारण भी बताऊंगा कि क्यों ये फॉर्म पिछली बार भी बहुत कम लोगों ने भरा था और इस बार भी ये कम ही भरा जाएगा, मैं आपको बताऊंगा, ठीक है, आगे चल के। फिर आप ओबीसी का देखेंगे तो पांच वैकेंसी है, एससी के अंदर तीन है, एसटी के अंदर दो हैं और एक वैकेंसी जो है वो हमारे दिव्यांग भाइयों के लिए है, ठीक है। तो ये हो गया। इसके अलावा जो हमारे जो राज्यसभा के स्टूडेंट हैं जो जिन्हें स्टेनो आती है अच्छी, उसके लिए भी इसमें जॉब अपॉर्चुनिटी अच्छी है। देखिए मैं आपको बताता हूँ, पर्सनल असिस्टेंट इसके अंदर क्या है, देखिए एक तो डिग्री होनी चाहिए, उसके अलावा जो है आपकी हंड्रेड वर्ड पर मिनट की जो है वो टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए, ठीक है। टाइपिंग नहीं, आपकी डिक्टेशन वाली जो स्टेनो लिखते हैं। और इसके ग्रेड पे देखेंगे आप 42 है, ऊपर वाले का भी 42 है, यानी कि 42 ग्रेड पे पे आपकी जो तनख्वाह बनेगी वहाँ पर AIIMS Rishikesh के अंदर। देखिए आपका एक तो इस जॉब में आपका ट्रांसफर कभी नहीं होगा, आप ऋषिकेश में ही रहने वाले हैं। और इसके अलावा जो है मतलब आपकी स्टार्टिंग जो होगी वो बयालीस तैंतालीस हज़ार के बीच में होगी और ये गवर्नमेंट जॉब है, ठीक है। उसके अलावा एक और वैकेंसी है पर्सनल असिस्टेंट पे, देखिए आप इसमें अलग अलग दे रखा है। देखिए जनरल की पाँच है, ओबीसी की एक हो गई, और प्राइवेट सेक्रेटरी, प्राइवेट सेक्रेटरी में जो है इसकी जो ग्रेड पे है वो ज़्यादा है, 46 है, यानी कि इसकी जो तनख्वाह बनेगी वो अट्ठावन से साठ हज़ार के बीच में बनेगी। इसमें क्या है, इसमें जो स्पीड मांगी जाती है दोस्तों वो बहुत मतलब पहले वाले से ज़्यादा मांगी गई है, है ये भी स्टेनो ही एक तरीके की। इसमें क्या है, सात मिनट के अंदर आपको 120 वर्ड पर मिनट, देखिए कितनी हैवी स्पीड है ये, और यहाँ पर मांगी जा रही थी 10 मिनट के अंदर 100 वर्ड पर मिनट की, ठीक है। तो ऐसे अभ्यर्थी जिनकी स्टेनो बहुत ही अच्छी है वो इस एग्जाम को निकाल सकते हैं और 46 ग्रेड पे की भी जॉब पा सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। इसके अलावा ओबीसी के लिए एक वैकेंसी है। और हाँ, ऐसे अभ्यर्थी जिनका बीटेक हो रखा है, देखिए हमारे चैनल से कई सब्सक्राइबर ऐसे भी होंगे जिनका बीटेक कंप्लीट हो रखा है या फिर बीई हो रखा होगा या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्यूटर में होंगे, चाहे वो एमसीए हो या फिर एमटेक हो। तो उसमें क्या है, एक तरीके प्रोग्रामर की पोस्ट है, इसके अंदर दो पोस्ट हैं, ठीक है, तो इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा देखिए फिर ये टेक्नीशियन की आ गई, टेक्नीशियन में बीएससी ऑनर्स रेडियोग्राफी वाला, ये शायद हमारे चैनल पे ऐसे बहुत कम स्टूडेंट होंगे जिनके पास ये डिप्लोमा होगा, इस तरीके की डिग्री होगी। तो और ये सीनियर प्रोग्रामर, सीनियर प्रोग्रामर के लिए इसमें एक्सपीरियंस मांगा है, तो एक्सपीरियंस वाले भी यहाँ पर लोग कम होंगे मुझे लगता है। बीएससी एमसीए के दस साल का IT field के साथ एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो आपके लिए जो वैकेंसी है इसके अंदर वो है एक तो ऑफिस असिस्टेंट एनएस, इसे आप भरिए, और जिन्हें स्टेनो आती है, जिन्हें स्टेनोग्राफी आती है वो भर सकते हैं पर्सनल असिस्टेंट का फॉर्म इसके अंदर, और प्राइवेट सेक्रेटरी, ये दो हैं, इनको भरा जा सकता है, ठीक है दोस्तों। अब मैं बताता हूँ ये फॉर्म क्यों कम भरा जाता है, क्योंकि जो इसकी फ़ीस है दोस्तों वो एक साधारण व्यक्ति अफोर्ड ही नहीं कर सकता। इसकी जो फीस है वो है तीन हज़ार रुपये, तो तीन हज़ार रुपये इसकी फ़ीस है, इसलिए जो है इस फॉर्म को जनरल के लिए जो है बहुत ही मतलब समझ लीजिए जनरल और ओबीसी के लिए फॉर्म भरना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि जो लोग बेरोजगार होते हैं वही शायद ही ये फॉर्म भर पाएँ। इसलिए जो है आप अगर अपनी तैयारी पे कॉन्फिडेंस है, अब मैं इसका आने वाले जो वीडियो होगा, अब मैं इसका आपको एग्जाम को पूरा पैटर्न बताऊंगा, क्योंकि दोस्तों ये एग्जाम मैं दे चुका हूँ। 20 जुलाई को मैंने भी ये एग्जाम दिया था, 27 को जो रिजल्ट आया था उसमें मेरा भी नाम आया था, मगर मैंने इस जॉब को इसलिए इसमें मैंने मतलब एक्सटेंशन ले लिया क्योंकि मेरे दो तीन रिजल्ट और भी पेंडिंग थे और इस समय मैं ऑलरेडी जॉब में हूँ ही, तो इसलिए फिर मैं इस जॉब को मैंने ज्वाइन नहीं किया अभी तक, ठीक है। एक्सटेंशन पे ही हूँ मैं इसमें, और इसलिए जो है आप इसको जो है तीन हज़ार रुपये फ़ीस है और इसका पैटर्न मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। हाँ, एक चीज़ हुई है इस बार, एक चीज़ ये हुई है, पिछली बार एस सी, एस टी और पी एच के लिए भी जो है ये फॉर्म की जो फ़ीस थी वो थी एक हज़ार रुपये, पर इस बार जो है ये नील कर दी गई है, शून्य कर दी गई है, ठीक है। तो ओबीसी जनरल के लिए तीन हज़ार फीस है। तो दोस्तों अगले में आपको मैं एग्जाम पैटर्न बताऊंगा, आप देख लीजिए कि आप इसमें ये दो पोस्ट में से किसके लिए एलिजिबल हैं और इसके बारे में और भी जानकारी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दूंगा। आपकी इससे रिलेटेड कोई क्वेरी है तो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं, वीडियो सेक्शन के कमेंट में आप कमेंट कीजिए, मैं आपको उसका भी रिप्लाई दूंगा, ठीक है दोस्तों। तो ये फॉर्म को ज़रूर आपको अप्लाई करना है, ठीक है। और एक चीज़ और मैं देख लेता हूँ, एस सी एस टी, हाँ हमारे चैनल से काफ़ी वीमेन जो कैंडिडेट हैं वो काफ़ी जुड़ी हुई हैं, क्योंकि मुझे अपने चैनल का जब मैं वो देखता हूँ, स्टैटिक्स एनालिसिस करता हूँ, तो 25% इसके अंदर महिलाएं जुड़ी हुई हैं, तो उनके लिए ये फीस बिल्कुल नील है, ठीक है। तो वो इस फॉर्म को जितनी भी हमारे चैनल से महिलाएं जुड़ी हुई हैं वो सभी इस फॉर्म को ज़रूर डालें, ठीक है। और जो हमारे अभ्यर्थी जनरल और ओबीसी के हैं इस फीस को अफोर्ड कर सकते हैं तो वो भी इस फॉर्म को डालें, क्योंकि ये बहुत ही जल्दी रिक्रूटमेंट कराकर आपको ज्वाइनिंग कराएगा, ठीक है। अभी एसएससी वगैरह में बहुत टाइम लगने वाला है कि कब नई भर्ती आएगी, फिर क्या होगा, क्या भर्ती प्रक्रिया है, जांच बैठेगी, ठीक है। तो इसलिए आप इस फॉर्म को अप्लाई कीजिए। जो भी क्वेरी है आप नीचे पे कमेंट में करिए। और इस एग्जाम को मैं खुद क्वालिफाई कर चुका हूँ, इसलिए मैं आपको पूरी इसकी रणनीति बता सकता हूँ कि किस तरीके से आपको स्टेप बाय स्टेप तैयारी करनी है। तो मेरे चैनल पे जितने भी हमारे चैनल पे लोग हैं उन सभी से मेरी दरखास्त है कि आप इस फॉर्म को अप्लाई करें, क्योंकि इस फॉर्म अभी आप देखेंगे किसी भी उस पर ये डाला ही नहीं गया है, मतलब रिक्रूटमेंट की साइट पर, ठीक है। अभी मेरे को इसलिए मिल गया है क्योंकि जब मैंने इसकी साइट दोबारा खोल के देखी तो जो जिन लोगों ने ज्वाइन नहीं किया है उसकी वजह से ये भर्ती जो है दोबारा निकाली गई है, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।